गले की खराश के आयुर्वेदिक घरेलू उपाय आयुवेदिक होम रिमेडीस फो सो थ्रोट दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो में हम बात करने जा रही है एक आम समस्या के बारे में जिसे हम सभी ने कभी ना कभी महसूस किया है गले की खराश की मौसम के बदलते समय में यह समस्या बड़े आम रूप में आ सकती है आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे उस समस्या से निजात पाने के कुछ आयुर्वेदिक घरेलू उपाय पर इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको हमारे स्वास्थ्य और विल्नेस से जुड़े नए वीडियो नोटिफिकेशन मिलते रहें सबसे पहले हम बात करेंगे कि गले की खराश क्यों होती है और उसके क्या कारण हो सकते है मौसम के बदलने पर ठंडी खाद्य पदार्थों का सेवन करने से या रात को आइस्क्रीम खाने से गले की खराश हो सकती है इसके अलावा और भी कई कारण हो सकते है आईए अब देखते हैं उसके लक्षन गले की खराश के लक्षन गले में खुजली और खराश की भावना खाना निगलते समय या पानी पीने में कठिनाई गले में सूजन और दर्द बोलते समय हलका दर्द आवास में बदलाव या आवास की कमी आयूर्वेदिक घरेलू उपाई आयूर्वेदिक होम रिमेडीज गले की खराश से राहत पाने के लिए आयूर्वेदिक घरेलू उपाई बहुत कारगर हो सकते है यहां हम आपको कुछ ऐसे उपाई बताएंगे जो आप आसानी से अपना सकते है आयूर्वेदिक घरेलू उपाय गले की खराश के लिए रेमेडी एक अद्रक और शहद जिन्जा अन्हानी पहला उपाय है अद्रक और शहद का मिश्रन अद्रक में एंटी इंफ्लमेटरी गुड होते हैं और शहद गले को सुख़त बनाता है आएए देखते हैं इसे कैसे तयार किया जाता है एक छोटे से टुकडे को कद्दू कस करें इसे एक चम्मच शहद के साथ मिलाएं इस मिश्रन को दिन में दो बार सेवन करें रेमेडी दो, हल्दी वाला दूद, टर्मरिक मिल्क दूसरा उपाय है हल्दी वाला दूद हल्दी में करकुमिन होता है जिसमें एंटीबेक्टीरियल गुण होते हैं यहां देखते हैं कि इसे कैसे तयार किया जाता है एक कब दूद को गरम करें एक चुटकुले हल्दी का पाउडर मिलाएं अच्छे से मिलाएं और सोने से पहले पिएं रेमेडी तीन नमक वाला गरारा, सॉल्ट वाटर गागल तीसरा उपाय है नमक वाला गरारा नमक वाला पानी सूजन को कम करने में मदद करता है और बैक्टीरिया को मारता है इसे करने के लिए निमलिखित चरणों का पालन करें गरम पानी में आधा चम्मच नमक मिलाएं इस उपाय को दिन में कई बार करें निशकर्ष और सावधानिया, कंक्लूशन और प्रिकॉशन्स याद रखें, ये उपाय मददगार साबित हो सकते हैं लेकिन यदि आपकी खराश कुछ दिनों से ज्यादा दिनों तक बरकरार रहती है तो आपको एक चिकितसक से सलाह लेनी चाहिए इसके साथ ही आपको परियाप्त पानी पीना, अच्छे से आराम करना और ठंडे खाद्य पदार्थों जैसे कारणों से बचना भी आवश्शक है घरेलू उपायों के फाइदे Benefits of Home Remedies ये आयूर्वेदिक घरेलू उपाय न केवल आपकी गले की खराश को दूर करने में मदद कर सकते हैं बलकि ये आपके शरीर के अंदर से भी खराबत को खत्म कर सकते हैं घरेलू उपायों के फाइदे आपके शरीर के विभिन हिस्सों की सुरक्षा करते हैं विशेश तोर पर अद्रक में एंटिक्सिडेंट गुर होते हैं शहद और हल्दी के मिश्रन से आपकी आवाज में सुधार हो सकता है यहां तक आयूर्वेदिक घरेलू उपायों का एक सार देख लिया लेकिन याद रखें अगर आपकी समस्या बड़ी हो रही है या किसी और समस्या के साथ मिलकर हो रही है तो डॉक्तर से परामर्ष जरूर ले तो दोस्तों ये थे कुछ आयूर्वेदिक घरेलू उपाय गले की खराश से निजात पाने के लिए आप इन्हें आजमा कर देख सकते हैं और अपने अनुभव हमारे साथ साजह कर सकते है तो दोस्तों इस वीडियो में हमने देखा कि गले की खराश से निपटने के आसान और प्रभावी आयूर्वेदिक घरेलू उपाय कौन-कौन से हो सकते हैं याद रहे ये उपाय केवल सामान्य खराश के लिए हैं और यदि आपकी समस्या बढ़ रही है तो आपको चिकितसक से सला लेनी चाहिए हमें आशा है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और आपके लिए उप्योगी साबित होगी अगर आपके पास कोई सवाल या सुझाव है तो कृप्या कमेंट बॉक्स में हमसे साजा करें धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले ताकि आप हमारे नए वीडियो के साथ जुड़े रहें स्वस्थ रहें खुश रहें फिर मिलते हैं अगले वीडियो में स्वस्थ ग्रण करें झाल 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 झाल